मेरे दिलबर मेरे जानम, मैंने तुमसे प्यार किया रे। बेचैनी बढ़ती जाती है, तूने कैसा दर्द दिया रे। मैंने प्यार तुम्ही से किया रे, मैंने प्यार तुम्ही से किया रे। दिल चुरा लिया, दिल चुरा लिया।
तेरी पहली नज़र ने मेरा ख्वाब चुराया, रातों को आया उन्हें कितना सताया, दिल चुरा लिया, दिल चुरा लिया।
ये तो कश्मीर है, इसकी फिजा का क्या कहना।
ये तो कश्मीर है, इसकी अदा का क्या कहना। तिनक तुम तान तुम तन न तुम तन न तुम तन न तन न तुम तन तन तुम तुम तन ना।
ये तो कश्मीर है, इसकी अदा का क्या कहना।
ये तो कश्मीर है, इसकी फ़िज़ा का क्या कहना।
इस वक्त वादी कश्मीर के हमारे साथ मशहूर मरूफ कलाकार है जिसका नाम है मोहम्मद आमिर। ये वादी के पहले ऐसे कलाकार हैं जो दोनों तर्ज के गाने गा सकता है, यानी कि दोनों तर्ज की अगर हम बात करेंगे उसमें मेल का भी ये गाना गा सकता है और फीमेल का भी गाना गा सकता है। तो बात करेंगे मोहम्मद Amir Bhat से, उनसे ये जानेंगे कि वो कैसे उन्होंने ये फ़न सीखा और किस तरह उन्होंने इस फ़न को आगे बढ़ाया। मोहम्मद आमिर, आप दोनों तरह के गाना आ, गाते हो, तो ये आइडिया आपको कब से मिला और इसको आपने कितना अब तक इंजॉय किया?
बहुत मैंने एंजॉय किया। ये मुझे बचपन से शौक़ था गाने का, लेकिन जो ये दो वॉइसेस हैं, स्विचिंग ऑफ वॉइस करता हूँ मैं, तो ये बचपन से मुझे शौक़ था। ये बहुत काफ़ी टफ भी है, ट्रैक पे गाना, फिर स्विच वॉइस करना, सुर बराबर, तालमेल बराबर रखना, ये बहुत टफ है। लेकिन अल्लाह का करम है कि मुझे जो फीमेल वो वोकल है, वोकल मेरा है, मेल फीमेल मैं कर सकता हूँ दोनों।
अगर हम फीमेल वॉइस की बात करेंगे तो ये तो आप में नेचुरल है ही नहीं, तो किस तरह आपको लो पिच और हाई पिच आप इस ट्यून को किस तरह बनाते हो?
एक्चुअली क्या है कि बचपन से सुनता आया हूँ, जो हमारे बॉलीवुड के सिंगर है अलका याग्निक जी, मैं उनका फ़ैन हूँ। कविता कृष्णमूर्ति सुब्रमण्यम जी है, उदित नारायण है, कुमार शानू जी है, उनके गाना नाइन्टीज़ के मैं सुनता हूँ उनके गाने। तो जब मैंने प्रैक्टिस प्रैक्टिस की तो ऑटोमेटिकली ऊपर वाले की मदद से तो मैं निकाल सकता हूँ।
धुन कहाँ से आप निकालते हो? अगर आपको इसमें जब आप कोई गाना गाते हो तो इसमें धुन एक बहुत अहमियत रखती है, तो वो धुन कहाँ से आप निकालते हो अगर हम फीमेल वॉइस की बात करेंगे?
बाय वोकल, अपने गले से, अपने गले से जनाब।
अगर आप हमारे नाजरीन के लिए कुछ फीमेल वॉइस में पहले कुछ गाना गाओगे तो ये जो हमारे नाजरीन यहाँ पर आपको सब इस वक्त देख रही है तो उनके लिए भी थोड़ा सा इंटरटेनमेंट हो जाएगा।
ठीक है, ठीक है।
मेरे दिलबर मेरे जानम, मैंने तुमसे प्यार किया रे, बेचैनी बढ़ती जाती है, तूने कैसा दर्द दिया रे, मैंने प्यार तुम्ही से किया रे, मैंने प्यार तुम्ही से किया रे, दिल चुरा लिया, दिल चुरा लिया।
Excellent, excellent. अब अगर हम अगर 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 आपकी मेल वॉइस की बात करेंगे हम, तो ये जो गाना आपने अभी फीमेल वॉइस में गाया, तो ज़रा प्लीज़ आप इसको मेल वॉइस में भी गाइएगा।
ओके ओके जी जना। तेरी पहली नज़र ने मेरा ख्वाब चुराया, रातों को आया उन्हें कितना सताया, दिल चुरा लिया, दिल चुरा लिया।
तो कौन से आप आजकल किस नाम से आजकल आप जाने जाते हो? न तो हम आपको फीमेल सिंगर कहेंगे, ना आपको मेल सिंगर कहेंगे, तो ऐसा कौन सा नाम आपको दिया गया है ताकि हमारे नाजरीन भी जान जाएंगे कि इतनी सेंसेशनल वॉइस आज मैंने पहली बार अपने कश्मीर में देखी है।
देखो, मैं एक बात कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से, मीडिया के माध्यम से अपने कश्मीर के लोगों को कि इस तरह का टैलेंट यूनिवर्स में है, लेकिन बहुत कम है जो दोनों वॉइस में गा सकता है, मेल एंड फीमेल। इंडिया में आपने हाल ही देखा सियाराम अय्यर ने, उसने भी गाया है। एक और जो इंडियन आइडल में रिसेंटली आया उसने भी मेल फीमेल किया। लेकिन जे एंड के से मुझे अभी पता नहीं कि अलबत्ता मैं गाता हूँ दोनों वॉइस में। अलबत्ता जो आपने बोला कि नाम किस नाम से मुझे जानते हैं, मेरे फ्रेंड्स मुझे बोलते हैं कि अलका याग्निक <laughs> अलका याग्निक, Amir_Alka को बुलाओ, क्योंकि मैं हार्ड एंड डाई फ़ैन हूँ अलका जी का। बचपन से उनसे सुनता हूँ, उनके गाने सुनता हूँ, उन पर रियाज़ करता हूँ, कुमार शानू, उदित जी से, वो मैंने पहले भी बोला।
आमिर, आप में इतना बड़ा टैलेंट है और ये एक सेंसेशनल वॉइस आप में है, एक बड़े मंच के लिए आप प्रिपरेशन क्यों नहीं करते हो? क्यों
जी जनाब, मेरे गुरु जी है, अभी मैंने ऑनलाइन क्लासेस ले रहा हूँ म्यूज़िक के, ऑनलाइन क्लास ले रहा हूँ भान सेलिब्रिटी से, जहाँ शानू ताज, हम शान सिंगर है, उनकी एक म्यूज़िक एकेडमी है, वहाँ से भी क्लासेस लेता हूँ, यहाँ भी लेता हूँ। मेरा एक सर है, मेरा गुरु है, उस्ताद है, उससे भी क्लास लेता हूँ। इंशाल्लाह 2021 में मैं पार्टिसिपेट करूँगा, चाहे सिलेक्ट हो जाओ या ना जाऊँ, अलबत्ता पार्टिसिपेट करूँगा। टू
आमिर भाई, किस में आप ज़्यादा इंजॉय कर रहे हो, मेल वॉइस में या फीमेल वॉइस में?
दोनों, दोनों।
सबसे ज़्यादा इंजॉय, मतलब मैं मैं मेरे आ, कहने का मतलब यह है कि ज़्यादा आपको इजी कौन से वॉइस में लगता है आपको?
सच बोलूँ, फ़ैन हूँ अलका जी का, फीमेल वॉइस में मुझे बहुत पसंद लगता है कि गाना।
घर वालों में, घर वालों की अगर हम सपोर्ट की बात करेंगे तो घर वालों का कितना रोल है इसमें आपको लेकर?
जी बिल्कुल, मेरे पेरेंट्स ने मुझे सपोर्ट किया। अ, मेरी एक्चुअली मेरे सिस्टर ने मुझे सपोर्ट किया कि आप जाओ, आप गाओ गाओ, आप में टैलेंट है, वो है, आप गाओ, दोनों वॉइस में जाता गाओ। मेरा फ्रेंड, जो मेरे फ्रेंड्स हैं, उन्होंने मुझे सपोर्ट किया।
यहाँ हमारे कुछ नाजरीन बैठे हैं तो वो ये रिक्वेस्ट कर रहे हैं कि आमिर साहब से एक और अलका याग्निक की वॉइस में एक गाना एक हो जाए हमारे नाजरीन के लिए।
Okay sure sure sir.
ये हवाएं जुल्फों में तेरी गुम हो जाए, ये हवाएं जुल्फों में तेरी गुम हो जाए।
कहाँ कहाँ आपने अब तक पार्टिसिपेट किया? आप जम्मू कश्मीर से बाहर भी गए या अभी तक ये जो आपका क्रू है यहाँ तक ही महदूद है, क्योंकि आपका एक फेसबुक पेज भी चल रहा है वैली बॉयज़ को लेकर, तो आपने अब आगे जाने का प्लान क्या रखा है?
अभी क्या है, अभी जाने का प्लान यही प्रिपरेशन चल रही है। आपने जो सवाल मुझसे किया इंडियन आइडल के लिए, तो उसके लिए मैं प्रिपरेशन कर रहा हूँ। उसके लिए बहुत सारी प्रिपरेशन करनी है और सीखना भी बहुत है अभी बहुत। आ, क्या है कि अभी मुझे अपने आप, आप में पूरी जो कमी है वो पूरी करनी है, इंशाल्लाह आगे जाएंगे।
अपनी वॉइस को आप सॉफ्ट रखने के लिए, अपनी वॉइस को आप, आपका जो वोकल कॉर्ड है इसको आप बिल्कुल सॉफ्ट रखने के लिए क्या करते हो? क्या इसमें नमक के गरारे ही करने पड़ते हैं या कुछ और भी लेना पड़ता है?
नहीं, मैं सब कुछ खाता हूँ, मैं सब कुछ खाता हूँ, मुझे कोई ज़रूरत नहीं है। अल्लाह के मदद से मेरा वोकल कॉर्ड अच्छा है, जो भी खाऊँ, जो भी खाता हूँ, जो भी सामने होगा मैं खाता हूँ।
अगर हम आपके रियाज़ की बात करेंगे तो इसमें भी आपको बहुत ज़्यादा टाइम देना पड़ता है, ऊपर से आपकी स्टडी भी चल रही है, तो अगर आपका जो यो आप, ये आपका जो रियाज़ है तो आप इसके लिए कौन सा टाइम देते हो ताकि आप अपने आप को इसके लिए प्रिपेयर करते हो?
देखो, सुबह मैं टाइम देता हूँ लो पिच लो वोकल के लिए तानपुरा इस्तेमाल करता हूँ, तो शाम को मैं हारमोनियम पे स्केल्स स्केल्स का इस्तेमाल करता हूँ, रियाज़ करता हूँ।
क्या कभी आपको कोई मजाक भी बनाता है, क्योंकि आपकी जो वॉइस है वो फीमेल वॉइस आप ज़्यादा यूज़ करते हो, कभी आपको इस चीज़ से आप इरिटेट मत हो जाते हो कि कोई पब्लिक आपको कभी आपके ऊपर फ़िक्रें मत कसते हैं?
अरे नहीं, मुझे पब्लिक जो भी कर, जो भी क्रिटिसाइज़ करेगा उनका काम है क्रिटिसाइज़ करना, मुझे उससे कोई लेना देना नहीं है। जो मुझ में है मैं उसके मैं, मैं अपने कश्मीर के सामने रखूँगा और अपने कश्मीर का नाम रोशन करूँगा।
नाजरीन के लिए क्या मैसेज रहेगी आपकी? जब से आपका वो गाना वायरल हो गया तब से आप पब्लिक के फिगर्स में आ गए हो, पब्लिक की आंखों में आप आ गए हो, क्या मैसेज देना चाहते हो आप हमारे नाजरीन को?
मैं पब्लिक से यही कहना चाहता हूँ आपके माध्यम से जी, हमारे कश्मीर में बहुत सारा टैलेंट है, अपने टैलेंट को मत छुपाइए, टैलेंट को आगे लाइए और अपनी अपना कश्मीर, अपने कश्मीर का नाम रोशन करिए।
हमारे साथ बात करने का बहुत बहुत शुक्रिया।
Thank you so much. Last में एक बात कहना चाहता हूँ, एक अलका की आवाज़ में गाना चाहता हूँ और उदित जी की आवाज़ में, अपने Kashmir अपने कश्मीर के लिए जो गुलमर्ग की हंसी वादियाँ हैं उन पे।
तो जी जी जी, most welcome, most welcome, most welcome, most welcome.
ये तो कश्मीर है, इसकी फिजा का क्या कहना,
ये तो कश्मीर है इसकी अदा का क्या कहना, तिनक तुम तान तुम तनन तुम तनन तुम तनना तनन तुम तन तन तुम तुम तनना।
ये तो कश्मीर है, इसकी अदा का क्या कहना,
ये तो कश्मीर है इसकी फ़िज़ा का क्या कहना।
Thank you.
Thank you very much, thank you very much. तो ये थे हमारे साथ एक सेंसेशनल सिंगर कश्मीर के, जिनमें दो वॉइसेस पाई जाती हैं, मेल भी और फीमेल भी। Kashmir Patriot आपका अपना network. Weekly sport show sports zone के बाद देखिए Kashmir Patriot के साथ एक और खुसूसी शो एक मुलाकात। एक मुलाकात में आपको रूबरू कराएंगे आपके चहेते सितारों से। देखना ना भूले Kashmir Patriot के डिजिटल प्लेटफॉर्म्स पर एक मुलाकात।